देखो अगर आपका बजट 10 लाग से लेकर 15 लाग के बीच में है और आपको एक अच्छी बेस्ट इस विकारों के बार में बात करूंगा जो कि आप इसको देखोगे तो यह काफिया तक कमाल की दिखने वाली है पर्सनली महिंद्र थार का मुझे रेड कलर कॉंबिनेशन विद हाड ब्लाक टॉप के साथ बहुत ज़द आच्छो लगता है इसके इंटरे में बहुत सरी इंप्रुमेंट्स करे गए हैं पहले के मुकाबले मतलब पहले मॉडल के इंदर इतने ज़दा फीचर्स ओफर नहीं होती है 12.78 लाक रुपीज से बेस मॉडल की एक्षुरम राइस और इसका टॉप मॉडल लगबग 15.08 लाक रुपीज तक चौरा जाता है लेकिन सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ वाली बात यह है कि महिंद्र थार का वेटिंग पिरेड है लगबग एक साल का वेट करना जो फोध नंबर की कार आती है जो कि आपको कंसिडर कर सकते हैं वहें महिंद्रा की स्कॉर्पियो अलाकि इसका नेक्स जनरेशन वीरियंट बहुत जल्दी इनियन मकेट में लांच होने वाला है इसलिए इस अकार को मैंने इंक्लूड किया है क्योंकि इसका जो एक्स्टेर और इसका इंटरेर भी कंप्लेटली नियू रहने वाला है और नेक्स जनरेशन स्कॉर्पियो को लाइक अगले एक दो महीन के अंदर इंडियन मकेट में ऑफिशली लांच किया जाएगा वही अगर मैं करेंट स्कॉर्पियो की बात को तो इसको भी इंडियन मकेट में और इसका टॉप मोडल 17.14 लाक रुपिस तक चला जाता है अगर आप स्कॉर्पियो लेने की सोच रहे हो तो मेरे कहां सबको नियू स्कॉर्पियो के लिए रुखना चाहिए क्योंकि अगले एक दो महीने के अंदर इसको इंडियन मकेट में ऑफिशली लांच किया जाएग इन दोनों ही color combination के साथ Tata की Harrier का जो road presence है next level पर चला जाता है इसका front fascia भी दिखने में काफिया तक मस्कुलर और जबदस लगता है इसके अलाबा रियर से भी ये काफिया तक बढ़िया लगती है Tata Harrier की इंटरेर में अच्छे का से features offer करे गए है हलागि advanced level के features इससे miss out है ल और Tata Harrier की कीमत इंडिया में स्टार्ट होती है 14.39 लाग रूपीस से 20 मोडल की action price इसका top model 21.09 लाग रूपेस तक चाला जाता है अगर आपका बजट 15 लाग के ऊपर है तो मैं आपको recommend करूंगा आप Tata Harrier के साथ जा सकते है वही जो second number की कार आती है जो कि आप consider कर सकते है इ इसका इंटेरे भी काफिया तक जबदस थे हाला कि company ने इसके अंदर एक petrol engine और एक diesel engine दिया हुआ है और XCV 7W लगबग 14 km से लेकर 16 km का mileage दे दी थी है XCV 7W की कीमत इंडियर माकेट में स्टार्ट होती है 12.49 लाग रूपीस से 20 मोडल की action price इसका top model लगबग 23 लाग रूप एक साल के बाद इसके delivery आपको मिल जाएगी तो इसका जो वेटिंग परेड है काफी ज्यादा है हाला कि क्रेटा सेल्टार्स का भी वेटिंग परेड उतना ही है लेकिन जो नंबर वन पोजिशन पर का रहा थी है जो कि आपको किसी और कार के अंदर देखने को नहीं है अला कि इसके बेस मॉडल के उपर अल्रेडी एक वीडियो मैंने बनाया है उसकी लिंक आपको आई बटन में मिल जाएगी वह वीडियो आप देख सकते हैं अगर मैं इसके लूप के बात को तो इसका front फीशा इसका side का profile और rear का profile दिखने में काफिया तक अच्छा गासा ह इसके अलाबा इसका interior काफिया तक premium है इसके base model के अंदर भी आपको premium लेदर देखने को मिल जाएगा वही अगर मैं engine specifications की बात करू तो MG Aster के अंदर दो petrol engine options offer करे गए है और यह लगबग 12 KMPL का mileage दे दीती है हालाकि इसकी कीमत इंडिया में start होती है 9.78 लाग रुपीस से base model की extra price इसका top model 17.38 लाग रुपेस तक चला जाता है तो यहाँ पर यह पाच कारे थी अगर आपका budget 10 लाग से लेकर 15-16 लाग के बीच में है तो यह पाच कारे आप consider कर सकते हैं इन में से कुछ कारे मैं आपको recommend करोंगा पहली रहेगी MGK Aster इसके delivery आपको थोड़ी से जल्दी मिल सकती है दूसरे नंबर पर आती है काटा की higher gear इसकी भी delivery आपको थोड़ी से जल्दी मिल सकती है और तीन नंबर पर है XV7W के लिए आपको लगबग एक साल का इंतजार करना पड़ेगा क्योंकि उसका जो वेटिंग परेड है वो काफिया तक लंबा है तो यह पर यह पर यह 5 SUV कारे आप consider कर सकते हैं अगर आपका बजट 10 लाग से लेकर 15-16 लाग के बेच में है इन में से आपकी कोह से फिपर मेच वेड दित बच तक यू सो मुच